पाँच लीटर नींबू का जूस घर पे बनाया एक सौ तिरासी रुपये में और घर वालों को बेचा पाँच सौ रुपये में। पहला चैलेंज था ये सोचना कि इस दुकान का किराया निकलेगा। दुकान थी हज़ार रुपए के किराए पे। जो महिलाएँ हमारे साथ काम कर रही थी वो बिना अपनी दिनचर्या छेड़े हुए पाँच से सात हज़ार रुपये कमा रही थी। पाँच साल में जो कमाया उसके साथ जो बैंक से लोन लिया था वो डूब गया था। जितने जोश से हम आगे बढ़े थे, जितनी हमारी हिम्मत थी, सब टूट गई। चुनौतियाँ आपके लिए अवसर क्रिएट करती हैं। ये चुनौती थी। कहा जाता है पहाड़ का पानी और पहाड़ की जवानी पहाड़ के काम नहीं आते। मुझे इस सोच को बदलना था और इसकी शुरुआत हुई घर की kitchen से सिर्फ एक सौ तिरासी रुपये में, जब मेरे हस्बैंड ने पहली बार एक स्क्वैश तैयार किया। आज हम kitchen से लेके और करोड़पति बनने की इस कहानी को देखते हैं। नमस्कार, मेरा नाम Richa Dhobhal है। मैं शुरू करती हूँ अपनी कहानी से, जहाँ मेरी पढ़ाई लिखाई पौड़ी के, Uttarakhand के पौड़ी ज़िले से हुई है, जहाँ गांव में हमने रह के पढ़ा। दसवीं तक की पढ़ाई मेरी गांव में हुई। दसवीं के बाद 2000 में मैं Dehradun शिफ्ट हुई और Dehradun शिफ्ट होना एक ऐसा चेंज था मेरी लाइफ में जो परमानेंट आ गया था। अब मैं आ, हमारी पूरी फैमिली जैसे शिफ्ट हो गई तो मुझे लगता था कि किस तरह से वापस गांव में जाया जाए, जो मैं पढ़ रही हूँ या जो मैंने अचीव किया है उसको किस तरह से गांव को दिया जाए। इसी बीच जब मेरी जर्नलिज्म की पढ़ाई चल रही थी तब मैंने एक शब्द सुना था, कम्युनिटी एंटरप्रेन्योरशिप। तो उस दिन ये चीज़ और ज़्यादा क्लिक हुई, कैसे कम्युनिटी के साथ हम काम कर सकते हैं और वो भी एंटरप्रेन्योरशिप का, जो पहाड़ों में बिल्कुल नहीं होता। पहाड़ का युवा या तो सर्विस में जाता है या अपने खेती किसानी में लगता था। तो हमने इस आइडिया के साथ मैं बढ़ रही थी कि कैसे काम करूं। इसी बीच मेरी मुलाकात हुई एक फ्रेंड से जो खुद जॉब छोड़ के इस चीज़ पे फोकस थे कि पहाड़ में बहुत सारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं और युवा जॉब करने जाता ही है, तो क्यों नहीं हम इन दोनों को मिक्स करके कुछ ऐसा बनाएं कि पहाड़ में रोजगार बने। हम कुछ ऐसा काम क्यों नहीं करते कि काम करने वाले बाहर ना जाए लेकिन यहाँ से चीज़ें बाहर मार्केट में जाएं। आज तक हम बाहर के बाज़ारों से चीज़ें लाके पहाड़ों में बेचते हैं, तो पहाड़ों की चीज़ क्यों नहीं बाज़ारों में जाती है। तो ये दोनों आइडिया बहुत अच्छे से क्लिक हुए और 2014 में हमने एक नया काम शुरू किया, पहाड़ के यूथ और पहाड़ के रिसोर्सेज को लेके एक छोटा सा उपक्रम शुरू किया, Yuva Himalaya. नाम दिया Yuva Himalaya, जो पहाड़ के युवा और रिसोर्स दोनों को लेके आगे काम करे और समाज के लिए कुछ कर सके, समाज को रोजगार की दिशा में कुछ दे सके।
इस सफ़र में सबसे बड़ी समस्या थी कि कोई भी इसको मान नहीं रहा था पहाड़ में काम हो सकते हैं। जब हम दोनों ने साथ चलना शुरू किया, घर वाले और जो क्लोज़ फ्रेंड थे वो इस चीज़ के पीछे थे कि जॉब छोड़ के इस तरह का रिस्क लेना कोई समझदारी तो नहीं है। एक समझदार इंसान पहले अपनी फैमिली सेट करता है, अपने एक स्टेटस सेट करता है और आप अच्छी खासी एजुकेशन के बाद, अच्छी खासी जॉब के बाद सब छोड़ के पहाड़ों में काम करेंगे और वो भी इस तरह का अचार, चटनी, जैम, जूस का काम। ये एक स्टेटस सिंबल और एक रोज़गार दोनों को मतलब असंभव लगने वाली सी चीज़ थी, तो सबने मना किया। लेकिन मैं पार्टनर इन क्राइम बनी और हम दोनों ने चुपके से अपना काम करना शुरू किया। योगेश ने प्रोडक्ट बनाने शुरू किए, हमने उसके लिए रिसर्च और मार्केटिंग शुरू की। हमने बाज़ार का टेस्ट जानना शुरू किया, बाज़ार की ज़रूरत जाननी शुरू की और अपने उत्पादों को बाज़ार में लाने की तैयारी की। हमारा पहला जो उत्पादन था वो पाँच लीटर नींबू का जूस घर पे बनाया एक सौ तिरासी रुपये में और घर वालों को बेचा पाँच सौ रुपये में। यहाँ से आइडिया हमने बढ़ाया, ये आइडिया काफ़ी अच्छा काम कर सकता था और हमने धीरे धीरे इस पे काम करते हुए इसको दस बाई बारह की एक दुकान से शुरू किया। छोटी सी दुकान, वहीं प्रोडक्शन होता था और वहीं सामान बिकता था। जब हमने ये काम शुरू कर दिया तो पहला चैलेंज था ये सोचना कि इस दुकान का किराया निकलेगा। दुकान थी हज़ार रुपए के किराए पे। तो पहला तय हुआ कि चलो कुछ नहीं, बस इस काम से इस दुकान का किराया निकलता रहे उतना भी काफ़ी है, कॉस्टिंग निकल जाए और किराया निकल जाए। तो एक साल तक हम इस आइडिया पे चलने के लिए दोनों तैयार हुए। जब हमने काम करना शुरू किया और पहले हफ्ते की हमारी सेल निकली आठ हज़ार रुपये। वो आठ हज़ार रुपये हमें किसी आठ लाख से भी बड़ा अमाउंट लगा था। हमें लगा ये तो हमने सोचा ही नहीं था, कहाँ हम सिर्फ हज़ार रुपये महीने की इनकम सोच रहे हैं और एक ही हफ्ते में आठ हज़ार रुपये। ये आठ हज़ार रुपये हमारा मोटिवेशन बने और हमने यहाँ से इस काम को ही बढ़ाने का सोचा और अपने साथ और लोगों को लाने का सोचा। जो समुदाय, जो घर वाले पहले इस चीज़ को लेके डरे हुए थे कि ये काम नहीं हो पाएगा या जॉब छोड़ के जब आप इस तरह के काम करते हैं तो आपके ऊपर एक परिवार को संभालने की ज़िम्मेदारी भी होती है, उसे कैसे पूरा करेंगे। उन्होंने हम पे विश्वास किया कि जब ये एक हफ्ते में इतना कमा सकते हैं तो शायद थोड़ी मेहनत हम भी करें और घर वाले वहाँ से हमारे साथ आने शुरू हुए। वहाँ से हमने इस business को आगे बढ़ाना शुरू किया और हम धीरे धीरे दस बाई बारह की दुकान से एक दो रूम के सेट में शिफ्ट हुए। अगले छः महीने साल भर में वो भी हमारी मार्केट के लिए कम पड़ने लगा। हम एक बीस बाई तीस के हॉल में शिफ्ट हुए और चार साल में चार जगह बदलते हुए 2018 में हम अपने 1500 स्क्वायर फीट के एक यूनिट में आए।
जहाँ आज हमारी अपनी प्रोडक्शन यूनिट थी और हम अपने साथ पाँच और लोगों को रोज़गार दे रहे थे। पाँच तीन महिलाएँ, दो युवा और दो हम हस्बैंड वाइफ। रवाई वैली के कोटियाल गाँव में यमुनोत्री से 50 किलोमीटर पहले अपनी यूनिट सेटअप की, जो हमारी छानी जहाँ पशु रहते हैं या खेती होती है उसके पास सेटअप की। कारण हम जो कम्युनिटी एंटरप्रेन्योरशिप की बात कर रहे थे, जो महिलाओं को अपने साथ जोड़ने की बात कर रहे थे, हमने सोचा वो खेतों में आती हैं, उनके साथ काम करा जाए। तो उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी था कि उन्हें छेड़ा ना जाए, उनकी जो रोज़ की प्रक्रिया है, जो उनका रोज़ के काम है, उसको डिस्टर्ब ना किया जाए। तो अब महिलाएँ नौ बजे तक अपने खेतों में काम करती थी, नौ से पाँच हमारे साथ काम करती थी और पाँच बजे से फिर अपने खेती किसानी के काम करती थी। उनके लिए आसानी हुई कि उन्हें अब खेतों से वापस गाँव नहीं जाना पड़ता। हमारे लिए आसानी हुई, हमें कामगार दिन में मिलने लगे। और इस तरह से समुदाय और दो युवाओं ने मिलके इस काम को आगे बढ़ाना शुरू किया। काम कोई भी हो, वो करने का मज़ा तब आता है जब उससे कुछ इनकम भी हो रही हो। आप काम तो शुरू कर रहे हैं, लेकिन अगर इनकम नहीं होगी तो लोग आपको क्यों उस काम के लिए जानेंगे या क्यों आपको वो काम करने देंगे, वो काम आपको मोटिवेट कैसे करेगा। इस समय जो महिलाएँ हमारे साथ काम कर रही थी, वो बिना अपनी दिनचर्या छेड़े हुए पाँच से सात हज़ार रुपये कमा रही थी। हमारा भी business बढ़ रहा था और हमारे प्रोडक्ट्स काफ़ी पसंद किए जा रहे थे। हमारे प्रोडक्ट्स Uttarakhand की जितनी भी रवाई वैली एक पूरी फ्रूट बेल्ट है, हमारे यहाँ सेब बहुत होता है, हमारे यहाँ फल बहुत होते हैं, जंगली सब्जियाँ हैं और कृषि उत्पादन भी अच्छा है। तो इन सब चीज़ों से जो उत्पाद बन रहे थे, हम उन्हें मार्केट में ला रहे थे और उनका काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिल रहा था। और सबसे अच्छी चीज़ ये थी, अब हम जब आगे बढ़ रहे थे तो हम हमारे साथ धीरे-धीरे पाँच से सात और आठ महिलाएँ होने लगी थी। 2019 में हमने सोचा अब लोकल मार्केट से ग्लोबल में आया जाए, अब इन उत्पादों को और आगे लाया जाए। और हमारी तैयारी बनी कुछ महानगरों में, कुछ शहरों में आने की। बड़े-बड़े ऑर्डर बुक किए, लोगों से लिंक किया और तैयारी हुई कि होली से पहले 2019 में हम सारे मार्केट्स में पहुंचेंगे, क्योंकि उस समय लोग जूस खरीदते हैं। अगर उस समय हमारे प्रोडक्ट किसी ने टेस्ट किए तो ये हमारे लिए एक मार्केटिंग का काम करता। अपनी बैंक लोन की पूरी 80% इनकम इन्वेस्ट की और मार्च में बड़े ऑर्डर्स तैयार करके डिलीवर कर दिए। 11 मार्च को ऑर्डर अपनी पार्टीज़ तक पहुँचे, अपने डेस्टिनेशन तक पहुँचे और 22 मार्च को अनाउंस हुआ लॉकडाउन।
कोविड लॉकडाउन ने सारी चीज़ें रोक दी। जितने जोश से हम आगे बढ़े थे, जितनी हमारी हिम्मत थी, सब टूट गई। और इसके साथ एक पर्सनल चैलेंज था कि इसी समय मैं एक्सपेक्ट कर रही थी अपनी सेकंड प्रेगनेंसी। एक तरफ ये चैलेंज कि प्रेगनेंसी इस मौसम, इस माहौल में कैसे कैरी की जाए, दूसरी तरफ 80% इनकम हम डुबा चुके थे। पाँच साल में जो कमाया उसके साथ जो बैंक से लोन लिया था वो डूब गया था। गाइडलाइंस हर दिन बदल रही थी। शुरू के 15-20 दिन समझ ही नहीं आया कि क्या करें और क्या नहीं। लेकिन फिर उसके बाद 15-20 दिन में दोबारा हिम्मत की और मेरे हस्बैंड योगेश जी एक बात कहते हैं, जब कुछ समझ ना आए तो वो करो जो सामने है और बस करते जाओ। हमने उस समय देखा कि यहाँ पे काफ़ी सारी सब्जियाँ हैं, ये जो जंगली सब्जियाँ हैं, तो उस समय बाहर से आवाजाही बंद थी। हमने उनको इकट्ठा किया, उनका घर पे रह के अचार बनाया और अगले दिन उसको मार्केट में लेके आए। 50 किलो अचार दो दिन में बिका, लेकिन यकीन मानिए ये 50 किलो बिकना हमारे लिए किसी 3-4 लाख के बड़े ऑर्डर से भी ज़्यादा अच्छा था। इसने एक नई होप दी, जहाँ हम सब कुछ छोड़ चुके थे, जहाँ हमें लग रहा था कि अब सब कुछ डूब गया है, हमें दोबारा एक मोटिवेशन मिला, दोबारा एक राह मिली काम करने की। जो अचार आज तक हम साल भर में सिर्फ 2000 किलो बनाते थे, कोविड में हमने उसे बनाते बनाते अपनी क्षमता की 30,000 किलो, 15 गुना वृद्धि, 15 गुना हमने अपना business बढ़ाया। उस business को बढ़ाने में उस समय कम्युनिटी का होना और हमारा लोकल में काम करना, सिर्फ ये दो चीज़ें काम आई। कम्युनिटी साथ थी तो कम्युनिटी का हम पे विश्वास था, सामने चीज़ें बन रही थी, इन्फेक्शन के खतरे नहीं थे, कम्युनिटी ने प्रोडक्ट लिए। हमें रॉ मटेरियल नज़दीक से मिल रहा था, हमें कहीं बाहर से नहीं लाना था। प्रेगनेंसी होते हुए मैं काम कर सकी क्योंकि डर नहीं था। उन प्रोडक्ट के लिए मुझे मार्केट कहीं बाहर नहीं करना पड़ा, बल्कि मेरे अपने लोग उसे खरीद रहे थे। और इस तरह कोविड में जिस समय सब लोगों का सब कुछ ख़त्म हुआ, कई सारे business बहुत जल्दी शुरू हुए और ख़त्म हुए। हम कोविड नाइन्टीन से ट्वेंटी की फ़ेज़ जो रही, कोविड वन और टू, हमारा टोटल टर्नओवर 25 लाख रीच किया। और हम सबसे अच्छी बात, पैसा तो था ही, हम अपने समुदाय के लोग जो कोविड फर्स्ट में घर आ गए थे और खाली बैठे थे, हम रोटेशन में अपने साथ 25 और लोगों को रोजगार दे पाए थे, 25 और परिवारों को हम अपने साथ पकड़ पाए थे, संभाल पाए थे। कोविड बहुत बुरे टाइम्स थे सोसाइटी में, उस समय लोगों ने बहुत कुछ खोया है।
लेकिन कभी-कभी चुनौतियाँ आपके लिए अवसर क्रिएट करती हैं। ये चुनौती थी जिसे हमने एक अवसर की तरह लिया, एक समस्या की तरह लिया और ये हमारी पर्सनल लर्निंग रही, जो आज तक Yuva Himalaya हम सिर्फ एक आइडिया के साथ चल रहे थे कि पहाड़ का उत्पाद, पहाड़ के रिसोर्स, पहाड़ का युवा और इससे बने उत्पादों को मार्केट में लाना। यहाँ पे सोच बदली, कुछ ऐसा करना जो ऐसे बुरे टाइम में अपने समुदाय को संभाल सके, उसके लिए रोजगार जनरेट करना, उसके लिए वहाँ पर काम ढूंढना, अपॉर्चुनिटी ढूंढना। और इस कोविड ने हमारे लिए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज का काम किया। हमने business से और एंटरप्रेन्योरशिप में एंटर होने का गुर सीखा। हमने यहाँ पे सीखा कि चुनौतियाँ ही वास्तव में आपके ग्रोथ के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ होती है। अक्सर हम तब हार जाते हैं जब कोई चीज़ हमारे सामने आए और हमें लगे कि अब ये नहीं हो पाएगा, लेकिन जीत जस्ट उसके पीछे होती है, ये कैसे हो पाएगा। आगे की कहानी जैसे मैंने आपको बताई, 18 में हमने अपना काम बढ़ाया, अपने पर्सनल सेटअप में आए, 19 में कोविड झेला और कोविड के बाद हम जब आगे बढ़े 2020 के बाद 25 लोगों की वर्कफोर्स के साथ हमने फिर से अपना सेटअप बढ़ाया और हम 4000 स्क्वायर फीट के सेटअप में आए। हम वो 4000 स्क्वायर फीट का सेटअप आज अपने साथ 35 लोगों की टीम और आसपास के बीस गा-, 15 से 20 गांव के 500 लोगों को सपोर्ट करता है। वो 500 लोग किसान भी हैं, युवा भी हैं। आज हम वहाँ पर एक समुदाय से ये चीज़ जानते हैं, समुदाय आज इस चीज़ को मानता है कि इस तरह के काम का होना ज़रूरी है, जिसे पहले पहाड़ों में बिल्कुल नकारा जाता था। इनोवेशन को लेकर डर था, आप कुछ भी शुरू करेंगे फेल हो जाएंगे। फेल होने से हर किसी को डर लगता है। कई बार हमारी सोसाइटी, हमारे फ्रेंड्स हमें इसलिए नहीं रोक रहे होते हैं कि उन्हें हम पे विश्वास नहीं है, लेकिन शायद वो हमें गिरते नहीं देखना चाहते। वहाँ पर आपको अपने ऊपर विश्वास रखना चाहिए, वहाँ पर आपको खुद पे पहले ये भरोसा होना चाहिए आप गिरेंगे नहीं, गिरेंगे दोबारा खड़े होंगे। मेरी इस पूरी यात्रा में हमें कब ऐसा लगा कि हम काम सही कर रहे हैं? जब हमें समुदाय ने तो माना ही, लेकिन हम उत्तरकाशी से काम करने वाली यूनिट में लिस्ट हुए वन डिस्ट्रिक्ट टू प्रोडक्ट में। हमारे प्रोडक्ट्स को लेके हमें Uttarakhand गवर्नमेंट के, उत्तरकाशी गवर्नमेंट ने हमें लिस्ट किया सेब से बने उत्पादों को बनाने के लिए। हम आज उसके साथ साथ Uttarakhand गवर्नमेंट की के वी आई सी यानी खादी और ग्रामोद्योग के अंतर्गत काम करने वाली पांच डिफरेंट सेक्टर की एक टॉप फाइव इंडस्ट्रीज़ में से एक हैं।
ये रिकॉग्निशन सिर्फ एक शेयर करने के लिए नहीं है, ये रिकॉग्निशन आपको मोटिवेशन देता है। जब आप काम कर रहे हैं और अचानक से आपको खबर आए कि आप टॉप फाइव में से एक हैं और आपको राज्यपाल से मिलना है, उस समय वो झील जो हम फील करते हैं, वो फ्यूल का काम करती है कि हम इस काम को और आगे कैसे ले जाएं। और हमारे साथ की जो महिलाएं हैं, इसके लिए पूरी तरह से जिम्मेदार वो महिलाएं हैं जो अनपढ़ से लेके पोस्ट ग्रेजुएट तक हैं और जो अनपढ़ तो हैं लेकिन पूरी यूनिट का सेटअप खुद हैंडल करती हैं। आज मेरे अचीवमेंट मैं कहाँ लिस्टेड हूँ उससे ज़्यादा ये है कि मेरे साथ पैंतीस और घर की महिलाएं खड़ी हैं जो एक अच्छी इनकम लेती हैं, अपना काम एज इट इज़ करती हैं, उनका कृषि का काम कोई चेंज नहीं हुआ, उनके घर के काम कोई चेंज नहीं हुए, उसके साथ एक एक्स्ट्रा इनकम लेके जाती हैं और उनको जो अपना पैसा खर्च करने की खुशी होती है उनके चेहरे पे देखना बहुत अच्छा लगता है। मैं जोश टॉक आशा का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी। आज इस मंच पे मैं अपनी कहानी कह रही हूँ और कह पा रही हूँ, ये संभव हुआ क्योंकि आपने हमें यहाँ पे मौका दिया और ये मौके मेरे लिए तो है ही, मेरे लिए एक मंच है, लेकिन किसी को इंस्पायर करने का बहुत अच्छा तरीका है। मैंने खुद जोश टॉक की बहुत सारी कहानियाँ देखी हैं जिसमें मैंने देखा है कि मेरे स्ट्रगल तो कुछ भी नहीं है, मेरे स्ट्रगल के मुकाबले बहुत सारी महिलाएं ज़ीरो से खड़ी हुई हैं, कई कई बार गिरी हैं और कई कई बार खड़ी हुई हैं। इस तरह के मंच हमारे समाज को और हमारे यूथ को, खासकर महिलाओं को मोटिवेट करने में बहुत मदद करते हैं। इन कहानियों से कई बार हम जब सब कुछ छोड़ने की कगार पे होते हैं, दोबारा हिम्मत आती है, मैं ये करके दिखाऊंगी।
जब हम घर पर सबका ख्याल रख रहे होते हैं या पढ़ाई पूरी कर चुके होते हैं तो मन में एक सवाल ज़रूर आता है, अब यहाँ से मेरे लिए आगे क्या है? हम कभी-कभी भूल जाते हैं कि हम कितने काबिल हैं। हम भी घर के सभी कामकाज के साथ अपना career भी बना सकते हैं। ऐसे में कभी परिवार का साथ नहीं मिलता, कभी कोई सही दिशा दिखाने वाला नहीं मिलता, या फिर कभी-कभी हम खुद ही हार मानकर बैठ जाते हैं। तो ऐसे में हम सबको चाहिए होता है बस एक सपोर्ट, और वो सपोर्ट हमें मिलेगा जोश टॉक से। Josh talks jobs for women एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें हमें एक्सपर्ट ट्रेनिंग, मेंटोरशिप, हमारी जैसी और औरतों का सपोर्ट मिलेगा, जिससे हम सब मिलकर आगे बढ़ेंगे। यहाँ हमें एक्सपर्ट्स ऐसे गाइड करेंगे जैसे हमारी बड़ी बहन हो। इसके लिए हमें बस एक फॉर्म भरना है जो कि डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में डाल दिया गया है। चलिए साथ मिलकर आपके सपनों की नौकरी को हासिल करने की दिशा में पहला कदम उठाते हैं। चाहे आप आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनना चाहती हो या फिर नए स्किल सीखना चाहती हो, जोश टॉक्स की टीम आपकी मदद के लिए यहाँ है।